Welcome to our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं India versus South Africa first T twenty I match जो कि खेला जाएगा ग्रीनफील्ड इंटरनेशनल स्टेडियम में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग 11, क्या रहेगी स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग की क्या टीम्स रहने वाली है, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो पूरी वीडियो देखिएगा, मजा आने वाला है। अगर आप लोग हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आप हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाइए। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, Fantasy Fortune के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा, सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स काफी सारे हैं हमारे नाम के, और कोई Fantasy Fortune के नाम से पैसे मांगे तो बिल्कुल भी देने की जरूरत नहीं है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो बात करते हैं वेन्यू की। सो ग्रीनफील्ड इंटरनेशनल स्टेडियम में मैच खेला जाएगा। तो यहां पर जो देखो विकेट जो रहा है ना, यहां पर बहुत ज्यादा मैचेस तो हुए नहीं है। अब जो इंटरनेशनल मैचेस हुए हैं टी ट्वेंटी, उसमें दो मैच हुए हैं और दो मैच में जो है एक बार टीम पहले बैटिंग करते हुए जीती है, एक बार चेज हुआ है। और जो एवरेज फर्स्ट इनिंग का स्कोर रहा है ना वो सिर्फ 118 रहा है, लेकिन वो सिर्फ दो मैच हुए हैं। सो दो मैच में आप इतना जज नहीं कर सकते। इसी वजह से अगर हम डोमेस्टिक टी ट्वेंटी का भी देखें यहाँ पर रिकॉर्ड, सो चौदह मैच हुए हैं जिसमें से चेजिंग टीम ने नौ बार मैच जीता है और एवरेज का जो फर्स्ट इनिंग का स्कोर है ना वो एक सौ सत्ताईस ही है। सो अगर आप इंटरनेशनल मैच भी देखो, लिमिटेड मैचेस हुए हैं, लेकिन फिर भी जो हमारे पास डेटा है मतलब सोलह मैचेस का, तब भी आप देखो तो लगभग एक सौ पच्चीस छब्बीस का जो है एवरेज स्कोर रहता है। हाँ, रिसेंट टाइम्स में काफी अच्छे बैटिंग ट्रैक मिल रहे हैं, तो उम्मीद है अच्छा ट्रैक आपको बैटिंग सरफेस देखने को मिलेगा, बट स्टिल नॉट एक्सपेक्टिंग कि दो सौ रन वाला मैच होगा। मुझे लगता है कि एक सौ पचास एक सौ साठ वाला जो है एक अच्छा मैच आपको देखने को मिल सकता है। बात करते हैं टीम की। सो यहाँ पर हार्दिक पांड्या और भुवनेश्वर कुमार को रेस्ट मिला है इस सीरीज में। सो उनकी जगह जो है ऋषभ पंत जो है मेरे हिसाब से मिडिल ऑर्डर में आ जाएंगे हार्दिक पांड्या की जगह। अब टीम जो है यहाँ पर अर्शदीप सिंह या फिर दीपक चहर को खिला सकती है। मेरे हिसाब से दीपक चहर खेले तो ज्यादा बेटर है क्योंकि भुवी से सिमिलर बॉलर जो है वो हो जाएंगे दीपक चहर, और दो डेथ बॉलर हर्षल पटेल और जसप्रीत बुमराह हैं। अगर टीम जो है वो अर्शदीप को भी देख रही है वर्ल्ड कप में प्लेइंग के उसमें, तो वो उनको भी खिला सकती है। यहाँ पर साउथ अफ्रीका की तरफ से बात करें तो साउथ अफ्रीका की तरफ से टेम्बा बावुमा ओपन करते हुए नजर आएंगे क्विंटन डी कॉक के साथ। राइली रूसो हैं, मार्करम है, स्टब्स हैं, David Miller, Dwaine Pretorius, Keshav Maharaj, Rabada, Nortje और शमजी आपको खेलते हुए नजर आ जाएंगे। सो, बात करते हैं यहाँ पर Vision11 की डेली फ्री गिव अवे होता है और इस मैच में भी आपको बड़ा फ्री गिव अवे मिलने वाला है। So daily free give away join करिए और सबसे लोएस्ट एंट्री फीस होती है यहाँ पे, तो आपकी सेविंग भी बहुत होती है। सो अगर आपके पास Vision11 ऐप नहीं है तो आप बहुत कुछ मिस आउट कर रहे हैं फैंटेसी में। सो डाउनलोड कर लो Vision11, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ। FORTUNE REFER CODE है F O R T U N E, उसके थ्रू डाउनलोड कर लेना, बोनस बेनिफिट मिल जाएंगे। बात करते हैं इंटरेस्टिंग फैक्ट्स की। सो हेड टू हेड में इंडिया ने ग्यारह मैच जीते हैं और आठ मैच जीते हैं साउथ अफ्रीका ने। मोस्ट रन्स की बात करें जब आपस में खेलते हैं तो रोहित शर्मा के हैं तीन सौ बासठ रन, विराट कोहली के हैं दो सौ चौवन, क्लासन के हैं दो सौ दस, डेविड मिलर के एक सौ पचानवे और डीकॉक के एक सौ तिहत्तर रन है। हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो यहाँ पर रोहित शर्मा के 106 की पारी खेली हुई है, क्लासन ने इक्यासी की, डीकॉक की उनासी की नाबाद पारी और यहाँ पर विराट कोहली ने बहत्तर की नाबाद पारी खेली हुई है। मोस्ट विकेट्स की बात करें रविचंद्रन अश्विन के हैं दस, हर्षल पटेल और चहल के हैं सात सात, रबाडा के छह और पिटोरियस के पांच विकेट निकाले हुए हैं। इंडिया की तरफ से देखो ओपन करेंगे रोहित शर्मा। अगर हम बात करें हेड टू हेड रिकॉर्ड की, जब ये आपस में खेलते हैं तो तेरह मैच इन्होंने खेले हैं और उनमें तीन सौ बासठ रन बनाया, बत्तीस का एवरेज है, तो अच्छा डिसेंट जो है इनका हेड टू हेड का रिकॉर्ड रहा है साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट। और वेन्यू की बात करें तो इस वेन्यू पर जो है इन्होंने ज्यादा कुछ नहीं किया है, दो मैच में तेईस रन ही बनाए हैं, बट स्टिल एक अच्छी इंपॉर्टेंट पिक बन जाते हैं, स्पेशली अगर इंडिया चेस कर रही है। अगर आप बैटिंग फर्स्ट है तो फिर बैटिंग फर्स्ट में एक बार को ड्रॉप करने का रिस्क लिया जा सकता है, बट चेजिंग में जो है वो काफी अच्छी पिक बन जाते हैं। केएल राहुल की बात करें, हेड टू हेड आज तक नहीं खेला है अफ्रीका के अगेंस्ट और इस वेन्यू पर एक ही मैच खेला है जिसमें ग्यारह रन बनाए थे। अब देखो केएल राहुल ने रिसेंट फॉर्म अच्छी नहीं रही है, लेकिन खेल अच्छा रहे हैं, मतलब ऐसा नहीं है कि जो बॉल जो है जैसे एक इनिंग्स लास्ट सीरीज में काफी अच्छी खेली थी, जो फर्स्ट मैच था ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट काफी अच्छे टच में नजर आ रहे थे, लेकिन कंसिस्टेंटली रन नहीं हो रहे हैं। तो यहां पर केएल राहुल को ड्रॉप करने का रिस्क लिया जा सकता है, बट ये रिस्क होगा क्योंकि केएल राहुल जो है वो बड़ी इनिंग्स खेल सकते हैं, तो इस चीज का ध्यान रखना है। विराट कोहली काफी हद तक अपने फॉर्म में वाप, वापस आते हुए नजर आ रहे हैं, सो विराट कोहली जो है इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, हेड टू हेड में भी अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं, दस मैच में दो सौ चौवन बनाए हुए हैं अगेंस्ट साउथ अफ्रीका, लेकिन हेड यहां पर इस वेन्यू पर ज्यादा खास रिकॉर्ड नहीं है, आ, दो मैच में सिर्फ बत्तीस रन ही बनाए हैं सोलह के एवरेज से। अब देखो सूर्य कुमार यादव, सो इंडिया का ना देखो टॉप फोर जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, लेकिन चलते दो ही हैं। मोस्ट ऑफ द टाइम आपको दो प्लेयर चलते हुए देखेंगे, कभी एक चलता है कभी तीन चलते हैं, लेकिन मोस्टली जो है ना चार में से दो प्लेयर चलते हैं। अब सूर्य कुमार यादव अगर इंडिया की पहले बैटिंग आती है तो सूर्य कुमार जो है इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। फिर आप जो है एक ओपनर की जगह ड्रॉप करके एक ओपनर को या फिर आप दोनों ओपनर को लेके विराट को ड्रॉप करके सूर्य कुमार को ले सकते हो। लेकिन अगर आप रिकॉर्ड्स पे देखें सो रोहित शर्मा और कोहली का अच्छा रिकॉर्ड है अगेंस्ट साउथ अफ्रीका, और यहां पर सूर्य कुमार यादव और केएल राहुल ने खेला ही नहीं है साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट, लेकिन साउथ सूर्य कुमार यादव इंपॉर्टेंट बन जाएंगे अगर इंडिया की पहले बैटिंग आती है। Rishabh Pant head to head में बात करें तो सात मैच में इक्यासी रन ही बनाए हैं और इस वेन्यू पर एक मैच खेला था जिसमें तैंतीस रन की पारी खेली थी। ग्रैंड लीग के लिए ऋषभ पंत काफी अच्छी पिक है क्योंकि थर्ड डाउन जो है वो हार्दिक पांड्या वाला स्लॉट इन्हें मिल जाएगा, जो अच्छा कर सकते हैं यहाँ पे आके, ठीक है। तो इस चीज का ध्यान रखना है कि ये स्लॉट पे ऋषभ पंत जो है अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, इन्हें मौका मिलेगा बैटिंग का, स्पेशली अगर इंडिया पहले बैटिंग करती है तो ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर लेना। सिलेक्शन बहुत कम है लेकिन पंत अच्छा कर सकते हैं।
दिनेश कार्तिक हैं जिनको मैं ग्रैंड लीग में ही सजेस्ट करूंगा क्योंकि बैटिंग बहुत नीचे करते हैं। अगर आप लोअर बैटिंग ना आए तो प्रॉब्लम वाली बात हो जाएगी। प्लेयर बहुत अच्छे हैं बट बैटिंग काफी नीचे करते हैं। अक्षर पटेल की बात करें तो अक्षर पटेल की लेटेस्ट जो सीरीज थी बहुत ही तगड़ी रही थी, तो जिसके चलते काफी ज्यादा लोग इन्हें ट्राई करेंगे। लेकिन अगर आप हेड टू हेड में देखो ना तो आठ मैच में सिर्फ चार ही विकेट मिले हैं, इस चीज का ध्यान रखना है। और सामने की टीम में लेफ्टी बैट्समैन है थोड़े बहुत, डीकॉक है, राइली रूसो है, डेविड मिलर है, तो इस चीज का ध्यान रखना है। अगर रिस्क लेना चाहते हो तो रिस्क लिया जा सकता है, ड्रॉप करने का इंपॉर्टेंट है क्योंकि फॉर्म है, प्लस सातवें नंबर पे बैटिंग भी करके देंगे तो उस ऑलराउंडर परफॉर्मेंस अच्छी रहेगी, तो इंपॉर्टेंट जरूर है। बट अगर रिस्क लेना है फोर मेंबर, इलेवन मेंबर या मिनी ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो उसमें ड्रॉप करने का रिस्क लिया जा सकता है। हर्षल पटेल पांच मैच में सात विकेट निकाले हैं जब हेड टू हेड में खेलते हैं, अच्छे बॉलर हैं, लेकिन अभी तक जब से कमबैक किया है तब से जो है अच्छी बॉलिंग नहीं हुई है, लेकिन डेथ में विकेट निकाल सकते हैं। नई सीरीज है, अगर इंडिया की पहले बॉलिंग आती है तो हर्षल पटेल डेथ में बॉलिंग करेंगे और वहां पर विकेट निकाल सकते हैं। और इस मैच में तो क्योंकि हार्दिक पांड्या नहीं खेल रहे हैं तो हाई चांसेस हैं कि पांच ही बॉलर होंगे तो सबको चार चार ओवर पूरे मिलने वाले हैं, इस चीज का ध्यान रखना है। जसप्रीत बुमराह इंपॉर्टेंट रहेंगे, हेड टू हेड में एक मैच खेला है अगेंस्ट साउथ अफ्रीका, उसमें दो विकेट निकाले थे और मुझे लगता है इस मैच में काफी अच्छा कर सकते हैं और विकेट्स निकाल सकते हैं क्योंकि यहाँ पर जो है बॉलर्स को मदद है। सो कैप्टन वाइस कैप्टन जो है जसप्रीत बुमराह को आप कर सकते हैं इस मैच में। चहल की बात करें, हेड टू हेड में सात मैच में सात विकेट निकाले हैं और इस वेन्यू पर विकेट नहीं मिला है, दो मैच में कोई विकेट नहीं मिला है, लेकिन हेड टू हेड में ठीक रिकॉर्ड है, ठीक ठाक बॉलिंग कर रहे हैं, बहुत अच्छी तो नहीं लेकिन बॉलिंग बुरी भी नहीं कर रहे हैं, सो एक डिसेंट पिक आपके लिए बन सकती है स्मॉल लीग में। दीपक चाहर और अर्शदीप में खेलेगा, अगर देखो दीपक चाहर खेलते हैं तो ये बैटिंग से भी आपको कॉन्ट्रीब्यूशन दे सकते हैं, प्लस अर्ली स्विंग इन्हें मिलेगा, तो एक आपके लिए अच्छी पिक बन सकते हैं। और अर्शदीप खेलते हैं तो डेथ बॉलिंग करते हैं, लेकिन ऑलरेडी हर्षल पटेल और यहां पर बुमराह है, तो देखते हैं डेथ में कौन करता है। बट अर्शदीप ने सीरीज लास्ट जो सीरीज हुई है उसमें अच्छी बॉलिंग करी है, सो बॉलिंग फर्स्ट करते हुए अगर अर्शदीप को लेना चाहते हैं तो बिल्कुल ले सकते हैं। डेथ बॉलिंग की बात करें, बुमराह और हर्षल पटेल इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की बात करें तो यहाँ पर रोहित शर्मा, के राहुल, विराट कोहली, सूर्य कुमार, बुमराह और यहाँ पर जो है चहल जो है इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। बात करते हैं साउथ अफ्रीका की, सो टेम्बा बावुमा ओपन करेंगे डीकॉक के साथ। हेड टू हेड में छह मैच खेले हैं, एक सौ सैंतीस रन है, चौंतीस का एवरेज है अगेंस्ट इंडिया, सो ये काफी अच्छा एवरेज है और ये प्लेयर ठीक है। सिलेक्शन जो है वो बहुत कम है, दस पंद्रह परसेंट होगा इनका, इतना ही रहता है, बट ये ग्रैंड लीग के लिए बहुत शानदार पिक है, इवन स्मॉल लीग में भी कंसीडर कर सकते हो। कैप्टन है टीम के, लेकिन इन्हें लेता नहीं है फैंटेसी में जल्दी से कोई, लेकिन परफॉर्मेंस कर सकते हैं। डीकॉक की बात करें, छह मैच में एक सौ तिहत्तर रन है इंडिया के अगेंस्ट, तिरालीस का एवरेज भी है, सो एक प्लस विकेट कीपिंग करते हैं, सो कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस। प्रॉब्लम है रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा नहीं रहा है, बट स्टिल क्योंकि विकेट कीपिंग कर रहे हैं तो एक वो एडवांटेज रहता है, तो सेफ खेलना चाहते हो सो डीकॉक एक कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस बन जाते हैं। राइली रूसो अभी तक हेड टू हेड में नहीं खेला है इंडिया के अगेंस्ट, लेकिन प्लेयर अच्छे रहे हैं, वन डाउन में आके अच्छा कर सकते हैं, सो आपके लिए एक अच्छी डिफरेंशियल पिक बन सकते हैं स्मॉल लीग में। मार्करम जो है इंपॉर्टेंट रहते हैं क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन दे सकते हैं, और जो लास्ट ईयर मतलब पूरा एक साल अगर देखें मार्करम की काफी अच्छी बैटिंग से फॉर्म रही है। सो ग्रैंड लीग में इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं, इवन स्मॉल लीग में भी अगर आप वाइस कैप्टन करना चाहते हैं तो आप मार्करम को कर सकते हैं। स्टब्स की बात करें, देखो रिसेंटली हंड्रेड में खेले, अब इनकी जो साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी होने वाला है वहां पर भी इन्हें काफी जो है महंगा खरीदा गया है, छक्के लगाते हैं बहुत खतरनाक वाले और प्लस बॉलिंग भी करके दे सकते हैं। सिलेक्शन शायद दो तीन परसेंट है भाई, मस्ट ट्राई कर लेना इनको स्पेशली ग्रैंड लीग में और स्मॉल लीग में भी कंसीडर आप इन्हें कर सकते हो, अच्छा कर सकते हैं। डेविड मिलर, देखो डेविड मिलर की रिसेंट फॉर्म अगर सबसे अच्छी देखी जाए ना, कौन खेल रहा है पूरी साउथ अफ्रीका की टीम में, वो है डेविड मिलर। बहुत बढ़िया फॉर्म रही है, आईपीएल से फॉर्म पकड़ ली थी गुजरात के लिए जब खेल रहे थे, वहां से फिर लगातार परफॉर्मेंस आ रही है। प्रॉब्लम बस यही है बैटिंग नीचे करते हैं। अगर आप जो है आपको लगता है स्टार्टिंग में जल्दी विकेट्स गिर जाएंगे या साउथ अफ्रीका पहले बैटिंग करती है, सो मिलर को बेझिझक ले सकते हो। फील्डिंग के भी आपको अच्छे पॉइंट्स देते हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे। फैंटेसी में ज्यादा लोग ट्राई नहीं करते हैं, लेकिन बेस्ट प्लेयर जो इस टाइम है ना फॉर्म में साउथ अफ्रीका के, वो आप मिलर ही हैं, सो काफी अच्छा खेल रहे हैं। ड्वेन प्रिटोरियस इंपॉर्टेंट बन जाते हैं हेड टू हेड में, पांच मैच में जो है, सात मैच में जो है पांच विकेट निकाले हैं, बट रिसेंट टाइम में डेथ में बॉलिंग करते हैं, प्लस आपको बॉलिंग से भी कॉन्ट्रीब्यूशन, सो बैटिंग से भी कंट्रीब्यूशन देते हैं। सो स्मॉल लीग में ऑलराउंडर सेक्शन से अगर आप करना चाहते हो पिच को देखते हुए कि यार ज्यादा रन नहीं बनते, तो ड्वेन प्रिटोरियस एक अच्छे कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस बन जाते हैं। केशव महाराज पांच मैच में चार विकेट निकाले हैं इंडिया के अगेंस्ट। यूजुअली जो है इकोनॉमिकल बॉलर रहते हैं, विकेट ज्यादा नहीं निकाल पाते, बट फिर भी आपको ना तीस चालीस पॉइंट एवरेज दे जाते हैं फैंटेसी में। सो लेना चाहते हो ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर लेना, स्मॉल लीग में थोड़ा सा रिस्क रहता है आ, क्योंकि इनका यूज जो है ना वो ऐसे टाइम पर नहीं होता जहां पर विकेट गिरते हैं, सो इस चीज का ध्यान रखना है। रबाडा की बात करें, आठ मैच में छह विकेट निकाले हैं, लेकिन रिसेंट फॉर्म जो है ना रबाडा का उतना अच्छा नहीं रहा है जितना दूसरे बॉलर का रहा है, जैसे नोकिया का रहा है। सो रबाडा इंपॉर्टेंट है क्योंकि प्लेयर शानदार है, लेकिन रिसेंट फॉर्म इनके साथ नहीं है, इस चीज का ध्यान रखना है। नोकिया इंडिया के अगेंस्ट छह मैच में चार विकेट निकाले हैं, लेकिन अच्छी बॉलिंग रिसेंटली इन्होंने करी है। सो मेरे हिसाब से स्मॉल लीग में नोकिया काफी इंपॉर्टेंट है, ग्रैंड लीग में भी आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। शमजी की बात करें, नौ मैच में पांच विकेट निकाले हैं, अच्छे स्पिन बॉलर है, विकेट टेकिंग बॉलर है, लेकिन उम्मीद है कि इंडिया इनको टैकल कर सकती है, बट स्टिल अगर एक डिफरेंशियल खिलाड़ी की तरफ जाना चाहते हो तो शमजी को बॉलिंग फर्स्ट करते हुए ट्राई कर सकते हैं। डेथ बॉलिंग की बात करें, पिटोरियस हैं और रबाडा या नोकिया। इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की बात करें, de Kock, Rossouw, Markram, Pretorius, Rabada और Nortje. Small league captain vice captain की बात करें, विराट कोहली को कर सकते हो, जसप्रीत बुमराह, डीकॉक या पिटोरियस। ग्रैंड लीग में KL Rahul, Harshal Patel bowling first करते हुए डेविड मिलर और यहां पर जो है नोकिया को आप captain vice captain grand league में ट्राई कर सकते हैं। चलिए क्रिएट करते हैं अपनी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम्स। देखो विकेट कीपिंग सेक्शन में हमारे पास तीन से चार ऑप्शन है, डीकॉक है, कार्तिक है, क्लासन है। देखो क्लासन खेलते हुए नजर आ जाए ना, जो लास्ट सीरीज खेली थी इंडिया के अगेंस्ट, बहुत पिटाई करी थी इंडियन बॉलर्स की और काफी रन्स करे थे। सो मस्ट ट्राई अगर क्लासन आपको खेलते हुए नजर आ जाए, क्योंकि इनमें और स्टब्स में से एक खेलेगा। बट जैसा आजकल चल रहा है स्टब्स का नाम, मुझे लगता है स्टब्स को पहले प्लेइंग मिल सकती है, लेकिन क्लासन ने लास्ट सीरीज में काफी अच्छा खेला था, खेलते हैं तो जरूर ट्राई कर सकते हो, इवन स्मॉल लीग में भी और ग्रैंड लीग में तो जरूर ट्राई करना ही है। अभी के लिए मैंने यहाँ पर डीकॉक लिया है बैटिंग फर्स्ट करते हुए, अगर आप चाहें तो ऋषभ पंत की ओर भी देख सकते हैं, लेकिन यार डीकॉक ओपन कर रहे हैं, विकेट कीपिंग करेंगे तो और सारे प्लेयर जो है मिडिल ऑर्डर में खेलेंगे या लोअर ऑर्डर में खेलेंगे, तो बेस्ट पिक जो है वो डीकॉक ही रहती है। Batting section, batting section important बन जाता है। अब देखो पहली पिक जो है मैं बैटिंग सेक्शन से जिसको ले रहा हूं वो है विराट कोहली। अब देखो इंडिया के हमारे पास सूर्य कुमार यादव और यहाँ पर के एल राहुल और रोहित शर्मा है। हम चार में से दो लें तो बेटर है, तीन चारों तो नहीं लेंगे, ठीक है ना। तो हम यहाँ पर दो से तीन खिलाड़ी को लेंगे। तो मैं रोहित शर्मा को ले रहा हूँ और यहाँ पर मैंने के एल राहुल को लिया है। अभी के लिए सूर्य कुमार को नहीं लिया है, अगर इंडिया की बैटिंग पहले आती है सूर्य को कंसिडर हम कर सकते हैं। यहाँ पर हेनड्रिक्स हैं जो देखो क्योंकि मुझे लगता है वन डाउन रूसो खेल सकते हैं, सो हेनड्रिक्स के थोड़े कम चांस है क्योंकि बहुमा ओपन करते हैं। अगर हेनड्रिक्स खेलते हैं तो हेनड्रिक्स फिर ओपन करेंगे और बहुमा वन डाउन आ सकते हैं, बट मुझे जैसा लग रहा है रूसो को मौका मिल सकता है। हेनड्रिक्स खेलते हैं, एक अच्छी पिक है। डेविड मिलर पैंतीस परसेंट सिलेक्शन, लेकिन फॉर्म बहुत लाजवाब है, ठीक है। बहुमा है, ओपन करेंगे, सो ओपनर चाहे कैसा भी हो, बुरा, और प्रियता टीम के कैप्टन है, ठीक है, लोग इन पे भरोसा करते नहीं है, लेकिन परफॉर्म इनका रिकॉर्ड ठीक है, सो ट्राई कर सकते हो, बुरी पिक नहीं है। रूसो वन डाउन बैटिंग करेंगे, खेलते हैं तो, और इंपॉर्टेंट प्लेयर रहते हैं। मैंने यहाँ पर तीन परसेंट वाले स्टब्स को ट्राई किया है, आ, मुझे लगता है इंपॉर्टेंट बन सकते हैं, एक अच्छी डिफरेंशियल पिक बन सकती है, लेकिन यहाँ पर स्टब्स की जगह हम जो है रूसो या फिर बहुमा या इवन मिलर को भी ट्राई कर सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में बात करें, मैंने मार्करम को लिया अपनी टीम में, यहाँ पर पिटोरियस को लिया है। अगर अश्विन खेलते हुए नजर आए, सपोज करो इंडिया चाहे तो सिक्स्थ बॉलर के साथ खेल सकती है, जो काफी टाइम से हुआ नहीं है, लेकिन अगर चाहे तो ऐसा कर सकती है, तो एक अच्छी पिक बन जाएंगे। लेकिन यहाँ पर मैंने अभी के लिए अक्षर पटेल को रखा है। अक्षर पटेल का जो है हेड टू हेड रिकॉर्ड बहुत अच्छा नहीं है, लेकिन लास्ट सीरीज बहुत तगड़ी रही है, तो यार इंपॉर्टेंट रहेंगे, सो मेरी टीम में आ जाते हैं। बॉलिंग सेक्शन में बात करें, जसप्रीत बुमराह को मैंने लिया है, नोकिया को मैंने लिया है। अब हम एक बॉलर हम पिक कर सकते हैं, वो यार रबाडा हो सकते हैं। मोहम्मद शमी जो है वो कोरोना के चलते मुझे नहीं लगता आ, वो इस सीरीज में भी अवेलेबल होंगे, सो नहीं है यहाँ पर। चहल है, ठीक है, चहल को आप ले सकते हो, शमजी से बेटर है यहाँ पर अगर खेलते हुए नजर आ जाए। अर्शदीप अच्छी पिक रहेगी। दीपक चाहर, ठीक है, दीपक चाहर इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। इवन हर्षल पटेल अच्छी पिक है। और यहाँ पर पार्नेल खेलते हुए नजर आए ना, पार्नेल ने बहुत तगड़ी बॉलिंग करी है रिसेंट टाइम में, खेलते नजर आए, जरूर ट्राई करना है। मैंने अभी के लिए हर्षल पटेल को रखा है अपनी टीम में। सो ये बन जाती है हमारी स्मॉल लीग की टीम।
इसमें एक से दो चेंज हो सकते हैं depending upon toss and condition. So final team आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, सो टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लेना जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की। मैं जो है बॉलर को कैप्टन किया, किसको किया है? जसप्रीत बुमराह को कैप्टन, और वाइस कैप्टन मैंने पिटोरियस को किया है। बैट्समैन में करना चाहें तो इंडिया का टॉप थ्री हमेशा कैप्टन वाइस कैप्टन का अच्छे दावेदार रहता है। के राहुल हैं, विराट हैं, रोहित शर्मा है। अफ्रीका की तरफ से यहाँ पर आप डीकॉक या मार्करम के साथ भी जा सकते हैं। सो ये बन जाती है मेरी स्मॉल लीग की टीम। और बात करते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की। सो दो टीम्स क्रिएट करी हैं। टीम नंबर वन जिसमें हमने के राहुल को कैप्टन और विराट कोहली को वाइस कैप्टन किया हुआ है, और इस टीम में हमने चहल को भी रखा हुआ है। टीम टू की बात करते हैं। सो टीम टू में हमने बॉलर्स को कैप्टन किया है। सो नोकिया को कैप्टन किया है, रबाडा भी लिए हुए हैं और हर्षल पटेल को वाइस कैप्टन। इस टीम में हमने रूसो और बाउमा को भी लिया हुआ है और विकेट कीपिंग में पंत के साथ हम गए हैं। सो ये बन जाती है हमारी टीम टू। आप इसी तरीके से मल्टीपल टीम्स क्रिएट कर सकते हैं और किसी एक प्लेयर को मल्टीपल टीम्स में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई है सो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आपके हिसाब से बेस्ट प्लेयर इस मैच में कौन रहने वाला है और बेस्ट कैप्टन चॉइस कौन होगी। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। Thank you guys.